Good morning friends and welcome to StudyGRAM portal. मैं हूं श्याम शंकर त्रिपाठी और आज की इस वीडियो में हम लोग 17 जनवरी 2022 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हो सकते हैं उनको हम लोग देखेंगे। तो पहला करंट अफेयर्स है कि man portable anti tank guided missile यानी M P A T G M जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया वह किस देश में विकसित किया गया है? तो यह भारत में विकसित किया गया है और डी आर डी ओ ने इस मिसाइल को, इस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण भी किया है। यह मिसाइल एक प्राइवेट रक्षा कंपनी के सहयोग से डी आर डी ओ ने स्वदेशी रूप से विकसित किया है, जो कि ये काफ़ी कम वजन वाली मिसाइल है। और यह नाग मिसाइल जो होती है यानी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से प्राप्त एक थर्ड जनरेशन की fire and forget anti tank guided missile है। और हाल ही में लॉन्च की गई ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड पेटेंट प्रणाली क्लियर वांट का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है वाटर प्यूरिफिकेशन। और केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए आईआईटी के पूर्व छात्रों द्वारा लॉन्च किए गए स्वजल प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संचालित स्टार्टअप लॉन्च किया है। और इस कंपनी का पेटेंट सिस्टम है वह है क्लियर वांट। और clear want water purification system के आधार पे और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग भी करता है। और उन्होंने वाटर एटीएम के रूप में स्वच्छ पेयजल समाधान यानी क्लीन वाटर सोल्यूशन को भी विकसित किया है, जो कि सोलर एनर्जी के साथ इंटरनेट ऑफ थिंग्स टेक्नोलॉजी को जोड़ता है। और हाल ही में खबरों में रहा परख पोर्टल किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है? तो यह छात्रों के सीखने का आकलन करता है। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वह परख पोर्टल लॉन्च किया है और परख का फुल फॉर्म है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development, एक राष्ट्रीय मूल्यांकन सेंटर पेश किया था। और हाल ही में अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी ए आई सी टी ई ने छात्रों के सीखने के आकलन के लिए परख नामक पोर्टल लॉन्च किया है, जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए, स्कूलों के छात्रों के लिए और संकाय के सदस्यों का भी मूल्यांकन करेगा यानी असेसमेंट करेगा। गुलाबो, जिसका हाल ही में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और चिड़ियाघर भोपाल में निधन हो गया, ये क्या थी? वह एक स्लॉथ बियर थी यानी एक भालू थी। गुलाबो नामक भारत की सबसे बुजुर्ग स्लॉथ बियर यानी भालू की 40 साल की उम्र में भोपाल के वन विहार नेशनल पार्क में मौत हो गई है और उसको एक स्ट्रीट परफॉर्मर से छुड़ाया गया था। और central institute of classical Tamil किस शहर में स्थित है? तो यह चेन्नई में स्थित है। पीएम नरेंद्र मोदी ने चेन्नई के बाहर पेरुम्बक्कम में सेंट्रल केंद्रीय शास्त्रीय तमिल संस्थान यानी central institute of classical Tamil के नए भवन का उद्घाटन किया है। CICT को पहले शास्त्रीय तमिल के लिए उत्कृष्टता केंद्र के रूप में भी जाना जाता था और यह केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के तहत एक ऑटोनॉमस बॉडी है यानी स्वायत्त संस्था है। यह 2006 से लेके 2006-8 के बीच में मैसूर के केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान के परिषद में कार्यरत था। यानी भारत का केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान जो है वह मैसूर में स्थित है। और अगला है करंट अफेयर्स, ऋषि सुनक भारत के अगले प्रधानमंत्री बन सकते हैं। अब ऋषि सुनक के बारे में जानते हैं। ऋषि सुनक एक भारतीय मूल के ना, ब्रिटेन के नागरिक हैं और ब्रिटेन के वर्तमान में वित्त मंत्री हैं। वह भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति के दामाद भी हैं। और बोरिस जॉनसन पे दबाव है कि वह पीएम पद छोड़ दें और ऐसा माना जा रहा है कि शायद वो पीएम पद छोड़ देंगे। अगर प्राइम मिनिस्टर का पद छोड़ते हैं तो इसका ऋषि सुनक प्रधानमंत्री बन सकते हैं। और अगला है पासपोर्ट रैंकिंग 2022। तो हेनले पासपोर्ट रैंकिंग 2022 में पहले स्थान पे जापान और सिंगापुर रहे हैं, जबकि भारत की रैंकिंग जो है वह 83rd है, यानी तिरासीवें स्थान पे। भारत पिछले वर्ष 2020 के रैंकिंग में नब्बेवें स्थान पे था, अब सात स्थान यानी सात पायदान ऊपर चढ़कर यह तिरासीवें स्थान पर हो गया। अब भारतीय पासपोर्ट आपको पा, यानी पासपोर्ट धारकों को 60 देशों में वीजा मुक्त पहुंच की अनुमति देता है। और यह हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है यह दुनिया की 199 पासपोर्टों के लिए रैंकिंग प्रदान करता है। और WEF का दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन 17 तारीख से यानी आज से होगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज संबोधित करेंगे। यानी विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम आयोज ऑनलाइन आयोजित होने जा रहा है। यह 5 दिवसीय होगा और यह पिछले वर्ष भी ऑनलाइन ही हुआ था क्योंकि कोविड नाइन्टीन का जो वो चल रहा है उसमें ऑनलाइन ही हो रहा है। और सोमवार को यानी आज के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व के हालात के विषय पर विशेष संबोधन देंगे और दावोस स्विट्जरलैंड की राजधानी भी है। तो
आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वाकई में आपको वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर अवश्य करें और अगर कोई कमी रह गई है या कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि मेरा मोटिवेशन बना रहे।